चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों iibf हमारा एग्जाम बहुत नज़दीक आ चुका है और हमें तैयारी करना है, तो उसके बारे में आज हम लोग जानेंगे दोस्तों कि हमें शॉर्टकट तरीके से कैसे तैयारी करना है। क्योंकि एक्चुअली दोस्तों क्या है कि हम लोग तैयारी तो कर रहे हैं, लेकिन हमें क्या पढ़ना चाहिए ये तो हम कभी सोचे नहीं है कि हमें किस पॉइंट को पढ़ना चाहिए, क्या हमें याद करना है, किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। ऐसा नहीं है दोस्तों कि अगर हम कोई बुक परचेज किए या कहीं सेट मारते हैं तो उससे हमारा एग्जाम निकल जाए। तो दोस्तों उसके लिए आपको जो है पहले उसका सिलेबस देखना होगा, सिलेबस के बारे में जानना होगा कि इसमें से हमें कहाँ से पूछा जाएगा। अगर एक हम समावेशी बुक भी खरीदते हैं, उससे उसको अगर परचेज किए हैं तो उसमें 220 पेज है दोस्तों, दो सौ पेज, 220 पेज को पढ़ना काफ़ी टफ चीज़ है, तो उस तरह से तैयारी नहीं हो पाता है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं कैसे हमें तैयारी करना है। आज आपको बहुत ये वीडियो अगर आप पूरा देखते हैं तो कहीं आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है इस वीडियो से, तो हमारे वीडियो के साथ पूरा बने रहें। तो इस चैनल पे अगर आप नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी तक बेल नोटिफिकेशन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि जो, जो जबकि आप बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तभी मैं जो वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो सबसे पहले दोस्तों जो है जो हम सिलेबस की तरफ नज़र डालते हैं कि हमारे सिलेबस में क्या है। तो देखिए मैंने आज ही अपना सिलेबस को डाउनलोड किया है और कहाँ पे डाउनलोड हुआ है थोड़ा सा मैं देख ले रहा हूँ। तो सीधा चलिए हम अभी इसको आज ही डाउनलोड किए हैं और डाउनलोड को हम देख लेते हैं। तो हम अपना डाउनलोड में जाते हैं और देखते हैं कि हमारा सिलेबस कहाँ पे डाउनलोड हुआ है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा सिलेबस डाउनलोड हो रखा है और इसको मैं पीडीएफ रीडर में ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ कि क्या इसमें सिलेबस है। तो, तो देखिए दोस्तों ये iibf का सिलेबस है जो कि मैं आपको पहले भी बहुत सारे काफ़ी वीडियो में बता चुका हूँ इसके सिलेबस के बारे में, लेकिन इसका जो मेन पॉइंट है दोस्तों उसको हम लोग समझ नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ऊपर में हेडिंग दिखा है certificate examination for business correspondence PMJDY और रूल्स एंड सिलेबस 2018। तो दोस्तों इसको हम नीचे आ जाते हैं और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ऑब्जेक्टिव। आपको पता है कि ऑब्जेक्टिव इसमें क्वेश्चन होता है और ऑब्जेक्टिव में ही है दोस्तों कि हमें ऑब्जेक्टिव जो है वो कहाँ से पूछा जाएगा, किस चैप्टर से पूछा जाएगा, इस चीज़ को जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो जैसे मैं यहाँ पे जो, जो यहाँ पे देख लीजिए दिस कोर्स इज, सॉरी इतना आप, आपको लंबा समझाएंगे तो काफ़ी हमारा टाइम लग जाएगा। तो हम सीधा एक नंबर जो ऑप्शन है दोस्तों इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और सीधा चलते हैं हम गूगल ट्रांसलेट करते हैं इसको।
और ये देखिए हम यहाँ पे, तो यहाँ पे दोस्तों जो एक नंबर में हमें बताया जा रहा है बैंकों की भूमिका और कार्य, तो हमको इसके बारे में जानना है दोस्तों। हमको आगे कहीं नहीं पढ़ना है, हमको सिर्फ जानना है कि बैंकों की भूमिका और कार्य क्या है, तो इसके बारे में हम लोग जान लेंगे। तो देखिए आपको वो चीज़ भी दिखा देते हैं कि जो यहाँ पे दिया हुआ है इसका पूरा, इसको भी आपको एक बार ट्रांसलेट करके दिखा देते हैं, नहीं तो आप बोलेंगे लास्ट में कि ऐसा नहीं है। तो देखिए आपको यहाँ पे इसको भी दिखा, इस कोर्स का उद्देश्य bc bf को ज्ञान इनपुट और कौशल सेट प्रदान करना है, इसलिए पाठ्यक्रम का उद्देश्य बैंकिंग परिचालन में बुनियादी ज्ञान प्रदान करना एवं निम्नलिखित पहलुओं की सम, समग्र समझ विकसित करने की बीसी की सहायता करना है। तो आप इतना से समझ गए होंगे दोस्तों कि हमें किस लिए एग्जाम लिया जा रहा है और हमें क्या ज्ञान देना चाहते हैं इन लोग। तो यहाँ पे जैसे अब हमारा आ गया, यहाँ पे एक नंबर जो है फर्स्ट, यहाँ पे चार भाग में इन्होंने बांट दिया है कि यहाँ पे पाँच, सॉरी पांच भाग में बांटा है। तो हम जो हमारा एक नंबर है सिलेबस उसको हम पहले देख लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों हम सीधा जाएंगे अपना गूगल गूगल में, और गूगल में हम देखिए जैसे कि यहाँ पे गूगल में आए और ये जो एक नंबर का ऑप्शन है दोस्तों, the rules function of bank of banks in Hindi, तो इसको मैंने टैप कर दिया है और यहाँ पे मैं गूगल सर्च करता हूँ। तो गूगल सर्च करने के बाद दोस्तों आपको देखिए वाणिज्य बैंक कार्य और इनके कार्य, इनका क्या कार्य होता है, तो इसके बारे में हमें पूरा जानकारी दे देगा हिंदी में। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है, जो आपको मैं पहले बता दूं कि पहले जिसमें भी एग्जाम हुआ था तो इसी के इसी इसी क्वेश्चन के रिलेटिव हुआ था, वाणिज्य बैंकों के कार्य, वाणिज्य बैंकों के कार्य को कंपनी कंपनी निम्न तीन भागों में तीन भागों में बन, बनता जाता है, मुख्य कार्य, गौण कार्य, सामाजिक कार्य। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे बैंकों को दो प्रमुख प्रमुख कार्य क्या है, जमा स्वीकार करना और ऋण देना। तो आपको बिल्कुल इसी तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है वहां पे। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे उसका पूरा डिटेल्स दिया हुआ है दोस्तों। यहाँ पे इतना हमें पढ़ने का जरूरत है, जो एक नंबर है, एक नंबर ऑप्शन, उसमें हमको इतना ही पढ़ने का जरूरत है। इतना अगर हम पढ़ लेते हैं तो इसी में से सारा क्वेश्चन आएगा। मांग ऋण क्या है, अल्प अवधि ऋण क्या है, गौण कार्य, एजेंट के रूप में कार्य। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि सारा यहाँ पे मिलता जुलता हमारा है दोस्तों। यहाँ पे देख लीजिए आपको एजेंट का, एजेंट के रूप में कार्य, बैंक अपने ग्राहक के लिए विभिन्न तरीकों से एजेंट का कार्य कराता है। नंबर वन, विभिन्न पर विभिन्न पदों का एक एकत्रित करना और भुगतान बैंक, और दूसरा नंबर पे यहाँ है बैंक अपने ग्राहकों के लिए विभिन्न प्रकार के सोर्स तथा स्टॉक की जानकारी प्राप्त करने की उनकी ओर से प्रतिभूमियों को खरीदने, बेचने तथा उनको सुरक्षित रखने का कार्य भी करता है। तो यहाँ पे आप पूरा इसके बारे में कंफर्म हो जाएंगे दोस्तों। जो पिछले बार भी क्वेश्चन आया था उसमें आपसे पूछा गया था कि जिस क्षेत्र में, जिस ग्रामीण क्षेत्र में अगर हमारा बैंक नहीं पहुंच पाता है उस ग्रामीण क्षेत्र को बैंक का सॉरी बैंक के बैंक तक कैसे पहुंचाएं। तो वहाँ पे बहुत मतलब मैं भी वहाँ पे गलत कर दिया था कि पोस्ट ऑफिस से, लेकिन वहाँ पे ऐसा नहीं है, बैंक के एजेंट वहाँ पे जाएंगे तो यहाँ से हमारा क्लियर हो जाता है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा टॉपिक है। और वहीं पे आप अब देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पे दूसरा जो टॉपिक है, तो दूसरा टॉपिक को भी मैं कॉपी करता हूँ और इसको गूगल में मैं ओपन करता हूँ और इसमें जानते हैं कि इसमें क्या दिखाता है हमें। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं आगे इसको हिंदी लगा दूंगा तो ये हमारा हिंदी में आएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है इसमें बैंकिंग परिचालन और प्रक्रियाओं का मूल बातें, जो कि आपको यहाँ पे आप जब गूगल में सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे इसके बारे में पूरा जानकारी मिल जाएगा। तो इसी तरह दोस्तों अब चलते हैं हम तीसरा नंबर को, तीसरा ऑप्शन को देख लेते हैं। तो देखिए मैंने तीसरा ऑप्शन कॉपी कर लिया है और अब तीसरा ऑप्शन को देख लेते हैं कि इसमें हमें क्या मिलता है। सॉरी, इसमें BCBF की भूमिका और कार्य, तो इसको मैं सीधा कॉपी करके और फिर से मैं गूगल में टाइप कर दूंगा। तो दोस्तों ये बहुत इजी है, आपको मैं सभी पॉइंट पे दिखाऊंगा यहाँ पे कि इसका। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसको कॉपी कर दिया है, पेस्ट कर दिया है और इसको भी मैं हिंदी टाइप कर देता हूँ कि ये हमें हिंदी में चाहिए। सॉरी, हिंदी मीनिंग हो गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यह जो है इसका डिटेल्स भी यहाँ पे निकल के आ गया है। आप इस वेबसाइट पे आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे हिंदी का ऑप्शन आएगा, आप हिंदी में यहाँ पे करके देखिए यहाँ पे बताया गया जनवरी 2006 में भारतीय रिजर्व बैंक एक नए सेट जारी दिशा निर्देश बैंक के अनुमति के बिचौलियों के दो श्रेणियों रोजगार बी बी एफ व्यवसाय पर संवाददाताओं बीसी और व्यवसाय सूत्रधारों और वारंटी का विचार करने के दिशा निर्देश के अनुसार, जबकि बीसी एजेंट बीएफ ग्राहकों को संबंधित ग्राहकों को प्रस्ताव को आगे बढ़ाने और बैंक अपने लेन देन करने की सुविधा कर सकते हैं, कर सकते हैं के कर सकते के रूप में बैंक की ओर से लेन देन करने की अनुमति दी जाती है, ले, लेकिन लेकिन की ओर से लेन देन नहीं कर सकते बैंक। तो यहाँ पे इसके बारे में आपको पूरा जानकारी मिल जाएगा दोस्तों। आप जब गूगल में उस टॉपिक को डालेंगे तो आपको यहाँ पे पूरा उसके बारे में जानकारी मिल जाएगा। तो वहीं अब हम देख लेते हैं दोस्तों तीसरा ऑप्शन को कि तीसरा ऑप्शन में हमें क्या मिलता है। तो तीसरा ऑप्शन को मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसके बारे में मैं जान लेता हूँ सबसे पहले कि ये हमसे क्या पूछ रहा है। तो <clears throat> देखिए इसको भी मैं यहीं पे पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पे वित्तीय सलाह और परामर्श, तो वित्तीय सलाह और परामर्श के बारे में आप नॉलेज ले सकते हैं कि वित्तीय सलाह और परामर्श क्या है, इसके बारे में आप पूरा जानिए। तो चलिए इसको भी गूगल में हम डाल लेते हैं और इसको यहाँ पे मैं हिंदी लिख देता हूँ, हिंदी। तो देखिए आपको कोई यहाँ पे हिंदी का एक पेज मिल जाएगा जिसमें पूरा जानकारी आपको मिल जाएगा। नहीं तो विकीपीडिया देख लेते हैं, विकीपीडिया में आपको पूरा डिटेल्स इसके बारे में मिल जाएगा। और यहाँ पे ये इंग्लिश में बता रहा है तो मैं कोई हिंदी पेज यहाँ पे देख लेता हूँ। ये सारा थोड़ा सा मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ और हिंदी पेज खोल। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों जो तीसरे चौथा ऑप्शन था उसके लिए मैं सर्च किया तो विकीपीडिया जो यहाँ पे वहाँ पे आया उसका हिंदी में जो है दोस्तों यहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स मिल जाएगा कि इस इसका मतलब क्या है, इसके इतना आपको यानी आपको ये दो पेज में ही सारा सोल्यूशन मिल जाएगा। और वहीं पे आप चलते हैं हम आपको पांचवा ऑप्शन, पांचवा नंबर ऑप्शन के तरफ, PMJDY and scheme in Hindi इसको कर देते हैं। योजना का विवरण प्रधानमंत्री जनधन योजना, ये जनधन योजना क्या है दोस्तों इसके बारे में तो करीब करीब आप लोग 90% जानते होंगे। अगर नहीं जानते हैं इसके बारे में और अगर कुछ जानना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जान सकते हैं। देखिए दोस्तों आपको इतना जो पेज है प्रधानमंत्री जनधन योजना का PMJDY, तो यहाँ पे दोस्तों पूरा दिया हुआ है, इसी में से तोड़ मरोड़ के आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है।
तो दोस्तों ये जो ट्रिक है बहुत अच्छा है, हमें जैसा लग रहा है। और अगर आपको किस तरह का ये ट्रिक लगता है दोस्तों हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। तो फिर मिलते हैं कोई नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।